नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर ग्राउंड रिपोर्ट कर्नाटक चुनाव। इस समय मैं खड़ी हूँ बेंगलोर मैसूर हाईवे में मांडया कॉन्स्टिट्यूएंसी में, और एक बात बहुत साफ दिखाई दे रही है कि जिस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेंगलोर में रोड शो कर रहे हैं और उस रोड शो को लेकर अलग अलग ढंग से खबरें आ रही हैं, एक बात साफ है कि बेंगलोर की जनता भी परेशान है रोड शो से, और शायद इसीलिए 2 दिन में डिवाइड किया गया उसको। लेकिन उससे भी बड़ी बात ये कि जिस समय मोदी जी और उनकी पूरी प्रचार टीम कर्नाटक चुनाव को हिंदुत्व के एजेंडे पे ले जाने की कोशिश कर रहे थे, वो कोशिश नाकाम होती हुई दिखाई दे रही है। एक तरफ उन्होंने कोशिश की बजरंग बल को बजरंग बली में तब्दील करने की, लेकिन वह काम नहीं किया। और हम सब ने देखा कि उन्होंने कर्नाटक चुनाव को केरल फाइल्स जो फिल्म आई है उससे जोड़ने की कोशिश की। लेकिन कर्नाटक की धरती बहुत बुनियादी सवालों से घिरी हुई है और इन सवालों का जवाब वो भारतीय जनता पार्टी से मांग रही है, क्योंकि मोदी जी और पूरा प्रचार तंत्र भूल गया है कि पिछले 5 साल Congress के नहीं भाजपा शासन के थे और उस शासन ने कर्नाटक को भ्रष्टाचार और बेरोजगारी के अलावा बहुत कम कुछ दिया है।
ನಾವು ಆಟೋ ಡ್ರೈವರು,
ಹಾಂ, ಇಲ್ಲಿ ಜಾಗ.
ನಾವು ಆಟೋ ಓಡಿಸೋರು. ನಮ್ಮ ಮಂಡ್ಯ ಸಿಟಿ, ಮಂಡ್ಯ.
ಹಾಂ, ಏನು ಈ 5 ವರ್ಷ ಎಲ್ಲ
5 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಅಂತಂದರೆ ಸರ್, ಈಗ ನಮಗೆ ಇದು ತೊಂದರೆ ಏನಾಗಿದೆ ಅಂತಂದರೆ
मैं ऑटो चलाता हूँ, मेरा नाम श्रीनिवास है। पिछले 5 सालों में हाल बहुत ख़राब हुए हैं। ऐसा हो गया है कि अब पीने के पानी पर भी मीटर डाल दिया है। आपके शहर में तो ठीक है, लेकिन मांड्या जैसे इलाके में, गांव में अगर पीने के पानी पर भी मीटर लगा दें तो हम कैसे जिएंगे। ये सरासर अन्याय है। और गांव में हर महीने सबके पास कैश नहीं आता है। वहीं दूसरी तरफ उन्होंने ज़ीरो अकाउंट की घोषणा की मोदी जी ने, और हमसे बैंक वालों ने 500 रुपये लिए। 500 रुपये हमने जमा किए, हमारे बैंक खाते में तो कोई पैसा आया नहीं, लेकिन साल में बैंक ने मेरे 500 रुपये में से ही सर्विस टैक्स भी काट लिया। तो जो हमने पैसे दिए थे उसी में से काट लिया गया पैसा। सरकार ये कहती है कि पैन और आधार को जोड़ना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए करीब 1200 रुपये खर्च हुए, उसमें से 100 रुपये उन्होंने एक्स्ट्रा लिए।
ನಿಮ್ಗೇನು ಬಂದಿಲ್ಲ, ನಿಮ್ಗೆ ಅವ್ರೇನು ಡೆಪಾಸಿಟ್ ಮಾಡಲಿಲ್ಲ.
अब ये पैसे हमने दिए। अब आप सोचिए, हिसाब लगाइए, 140 करोड़ हम लोग हैं, इसमें सरकार के हिसाब से आधे लोग ये दे चुके हैं। लगभग 70 करोड़ रुपए जो है सरकार ने हमसे ही वसूल लिए एक ऐसी सेवा के लिए जिसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं थी।
140 ಕೋಟಿ
सरकार हम लोगों का शोषण करने के लिए ही ये सारी सेवाएं जो है लेकर के आ रही है, जिससे हमसे ज़्यादा से ज़्यादा पैसा वसूल कर सके।
ಅದರಲ್ಲಿ ಒಂದು 70 ಕೋಟಿ ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಮಾಡ್ತವ್ರೆ ಅಂತ ಇನ್ನ 70 ಕೋಟಿ ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಇನ್ನು 1000 ರೂಪಾಯಿನಾಗೆ 70 ಕೋಟಿ 70,000 ಕೋಟಿ
सिलेंडर का दाम भी इतना बढ़ा दिया है। एक बात बिल्कुल साफ़ है कि BJP की सरकार कोई सेवा नहीं कर रही है, वो जनता का शोषण कर रही है।
ಶೋಷಣೆ ಮಾಡೋದು ದೇಶ ಜನರಿಗೆ ಅದು
और मोदी जी भगवान सिर्फ उनके लिए हैं जो मोटे कारोबारी हैं, जिनके पेट भरे हुए हैं। लेकिन जो लोग गरीब हैं, जिनका मेहनत से कमा रहे हैं, जो मेहनत से, वो सच ही बोलेंगे और वो झूठ नहीं बोलेंगे।
ಜನ ಹೇಳ್ಬೋದು, ನುಂಗಿರುವಂಥ ಜನಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತದು ಇವ್ರು ಮಾಡ್ತಾರೋ ಮೋಸ. ಹೊಟ್ಟೆ ತುಂಬಿರೋರಿಗೆ ಯಾರಿಗೂ ಗೊತ್ತಾಗಲ್ಲ ಹಸಿವಿನ ಸಂಕಟ. ಹೊಟ್ಟೆ ಹಸಿರೋರಿಗೆ ಗೊತ್ತಾಗೋದು, ಹೊಟ್ಟೆ ತುಂಬಿರೋರಿಗೆ ಹೇಗೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ? ಹೊಟ್ಟೆ ಹಸ್ಕೊಂಡಿದ್ರೆ ಮಾತ್ರ ನಿಮಗೆ ಹಸಿವಿನ ಸಂಕಟ ಏನು ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗೋದು.
अभी वो पानी दे रहे हैं उस पर मीटर लगा दिया है, लेकिन अगर हम इनको अगला 5 साल देंगे तो इसमें कोई हैरानी की बात नहीं है कि ये जो हम ऑक्सीजन ले रहे हैं अपनी नाक से, उस पर भी ये मीटर लगा दें।
ಗಾಳಿಗೆ ಮೀಟ್ರ್ ಹಾಕಲ್ಲ ಅಂತ ಏನು ಗ್ಯಾರಂಟಿ?
क्या नाम है आपका?
परशिवमूर्ति।
क्या काम करते हैं?
खेती का
खेती का दुकान है।
दुकान।
अच्छा, आपने ये कमल लगा रखा है, आप BJP के साथ काम कर रहे हैं?
हाँ, BJP के साथ।
अभी लोग बोल रहे हैं BJP के लिए मुश्किल है।
नहीं, इधर कोई मुश्किल नहीं है हमको। हम साथ सब लोग BJP के साथ खड़े हुए हैं, BJP को कर रहे हैं।
अच्छा अच्छा, BJP का कर रहे हैं। BJP ने क्या अच्छा काम किया?
बहुत अच्छा काम किया है मोदी जी ने और येडियूरप्पा जी ने, बहुत अच्छा अच्छा काम किया है।
जैसे जैसे वो तो 40% कमीशन की सरकार है,
वो नहीं, वो सब झूठ है। सब लोग बोलते 40 कमी, वो 80% कमीशन वाला लोग है वो।
सरकार तो BJP की थी ना यहाँ पर।
नहीं, वो पहला था ना, उसका पहला वो भी, वो उसका पहला कभी बोलने का ना।
अच्छा, अभी 5 साल का कुछ नहीं बोलेंगे आप?
नहीं, अभी 5 साल में अच्छा काम हो गया।
जैसे क्या क्या?
वो सेंट्रल गवर्नमेंट से सब कुछ हो गया। खेती का 10,000 रुपये दे रहा है और बहुत कुछ काम हो गया। ग्राम सड़क योजना हो गया, रोड बन गया, सब कुछ अच्छा चल रहा है मोदी जी के
ಜಾಸ್ತಿ ಆಗಿದೆ ಇವತ್ತಿನ.
मार्केट।
पेट्रोल, डीजल और गैस का दाम सिर्फ भारत में ही नहीं बढ़ा है, बल्कि पूरी दुनिया में बढ़ा है और ये दुनिया के संकट की वजह से भारत में भी बढ़ा है। और जहाँ तक महंगाई की बात है, महंगाई की रसोई गैस की, तो हमारी सैलरी भी बढ़ी है।
हाँ,
पहले हमें 100 रुपये मज़दूरी का मिलता था, 500 रुपये मज़दूरी का मिलता है। इसलिए मैं ये कहूँगा कि कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत है नहीं।
पानी का।
मोदी पूरा काम है ना।
मोदी तो प्रधानमंत्री है।
प्रधानमंत्री योजना।
अभी अभी हम बोम्मई की बात कर रहे हैं। बोम्मई आपका मुख्यमंत्री है ना?
बोम्मई अच्छा, बोम्मई अच्छा काम है, अच्छा काम है।
बोम्मई अच्छा काम किया, अभी वापस आ रहे बोम्मई।
वो पूरा 100% बोम्मई CM।
ಇವರು BJP ಅವರು.
BJP ಅಷ್ಟು ನಮ್ಮ ಕಡೆ ಇಲ್ಲ, Congress ದಳ ಎರಡೇ.
एक बात बताइए, हम मोदी को वोट क्यों दें? मोदी ने क्या किया? हम मजदूर लोग हैं, मजदूरी करते हैं तब हमारा घर चलता है। हम कैसे अपना घर चलाएं, कैसे बच्चे को स्कूल भेजें, कैसे बच्चे को अच्छे से रखें, कैसे बच्चे की शादी करें, ये सब कुछ भी करना संभव नहीं है। तो ऐसे में हम मोदी जी को वोट क्यों दें? जब Congress थी तो सब चीज़ों का दाम कम था, हमें राशन भी सस्ता मिल जाता था। और अब हम लोगों के लिए तो अपना पेट भरना ही बहुत मुश्किल हो गया है, जीवन चलाना ही बहुत मुश्किल हो गया है।
ಅದರಿಂದ ಏನಾದ್ರೂ ಆಗುತ್ತಾ?
ಈಗ ಎಲ್ಲ.
ಅಣ್ಣ, ರೋಡ್ ಶೋ ಮಾಡಿದ್ರೆ ರೋಡ್ ತಿರ್ಗಾಡೋರ್ಗೆ ಇವಾಗ ತಿರ್ಗಾಡೋದಕ್ಕೆ ಸಂಬಳ ತಗೋತಾರೆ, ಅದು ದುಡ್ಡು ಎಲ್ಲ ಎತ್ಕೊಂತಾರೆ.
जब से मैंने वोट देना शुरू किया तब से मैं Congress को ही वोट दे रही हूँ और मुझे लगता है कि Congress के साथ ही मैं जुड़ी हुई हूँ।
ನಮ್ಮಂತ ಜೀವನ ಬಡವ್ರ ಕತೆ ನೋಡ್ಕೊಳ್ರಿ. ಅವ್ರು ಹೆಂಗೋ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಹೆಂಗೋ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಟೋಲ್ ಟೋಲ್ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಹೇಳ್ತದೆ, ಒಂದ್ ಲಕ್ಷ ಟಿಕೆಟ್ ತಗೋತಾರೆ, ಕೊಟ್ಟು ಆ ಕಡೆ.
सारे लोग कहते हैं कि उन्होंने ये किया वो किया, लेकिन ये सब झूठ है। भाजपा ने कुछ नहीं किया, मुझे तो एक भी पैसा नहीं मिला।
ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಕವಿತಾ.
ರಾಮನಗರ.
ಹಾ, ಇವಾಗ ಮೋದಿ ಅವರು ಸಿಲಿಂಡರ್ ಫ್ರೀ ಅಂತ ಕೊಟ್ರು, ಫ್ರೀ ಕೊಟ್ರು ಒಪ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಅದಕ್ಕೆ ತಗ್ಗಂಗೆ ಏನ್ ಮಾಡಿದ್ರು ಗೊತ್ತಾ? 700 ರೂಪಾಯಿ 800 ರೂಪಾಯಿ ಒಂದೇ ಸತಿ ಏರಿಸ್ಬಿಟ್ರು ಸಿಲಿಂಡ್ರು. ಅದ್ರಲ್ಲಿ ಒಂದ್ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಕೊಟ್ರು, ಎರಡು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಎತ್ಕೊಂಡ್ರು.
दोस्तों, एक बात बहुत साफ है जो समझ आ रही है ज़मीन पर उतरकर, गांव मोहल्ले में जाकर, कि आखिर क्यों भारतीय जनता पार्टी को अंत में नफरत, बजरंग बली और मुसलमानों का सहारा लेना पड़ रहा है। मकसद बहुत साफ है कि जो ज़मीन के मुद्दे हैं, जो चीख चीख कर ये पूछ रहे हैं कि आखिर 5 सालों में मोदी सरकार ने या यहाँ की भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उन मुद्दों को हल क्यों नहीं किया, उस पर पर्दा डालने की जो कोशिश है वह सिर्फ और सिर्फ रोड शो से मोदी जी करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज़ दिखाई दे रही है कि जो Congress के पुराने वोटर्स हैं, जो मैं इस समय खड़ी हूँ मंड्या पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, ये वोक्कलिगा कॉन्स्टिट्यूएंसी है, यहाँ पर उनका बहुल है, JDS उनकी इकलौती पॉलिटिकल पार्टी है। लेकिन यहाँ पर भी जो ज़मीनी सवाल हैं वह सवाल सीधे सीधे ये हैं कि मोदी सरकार ने और उनके नेतृत्व में चलने वाली कर्नाटक सरकार ने मुद्दों को हल नहीं किया, जीवन बहुत कष्टप्रद किया है। कम से कम मजदूरों का, किसानों का, नौजवानों का जो अपेक्षा थी। लेकिन साथ ही साथ जो एक खतरनाक संकेत है वह यह कि भाजपा समर्थक लोगों को यह विश्वास है कि अंत में कुछ हो जाएगा। वे ये चुनौती भी देते हैं कि आप आइए और हम आपको बताएंगे 15 तारीख को कि भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव कैसे जीता। वे कहते हैं कैमरे पर भी कि अगर लोग विरोध में बोल रहे हैं उनको बोलने दीजिए, वोट लेना हमें आता है। और शायद यही संकेत है, यही नई ट्रेनिंग है जो मोदी जी ने और अमित शाह जी ने पूरे देश को दी है।